दोस्तों, कुछ दिनों से नेचुरल सोने के कण, ज़मीन से निकले हुए नेचुरल सोने के कण, जिसको गोल्ड नगेट कहा जाता है, वो मशीनें, वो डिटेक्टर ख़रीदने के लिए कॉल आ रहे हैं। तो मैंने उनमें से कुछ लोगों को मना किया कि आप ये मशीन मत लो, ये आपके कुछ फ़ायदे की नहीं है और वैसे भी ये बहुत महंगी मशीनें होती है। तो उन लोगों ने मतलब मुझे कुछ उल्टे क्वेश्चन किए कि सर आपके पास कोई मशीन है नहीं क्या इस टाइप की, क्या प्रॉब्लम क्या है सर आप? तो उनको हर एक को अलग अलग बताना पड़ता था मुझे। तो इसके लिए मैंने सोचा कि एक वीडियो ही बना दूँ ताकि सबको अच्छे से, अगर कोई मुझे पूछता है इसके बारे में तो आप वो वीडियो देख ले, या फिर यूट्यूब पे भी सर्च करेगा तो वीडियो मिलेगा, और मुझे कोई कॉल करेगा तो मैं उसको ये वीडियो रेफ़र कर दूँ ताकि एक बार अच्छे से काम हो जाए और आपका भी पैसा ज़ाया नहीं जाए, आपका नुकसान ना हो। इसके लिए मैं वीडियो बना रहा हूँ, तो वीडियो अच्छे से और एंड तक देखिए। और अगर अभी तक आपने हमारे वीडियो को सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, बेल आइकन को दबाएँ और शेयर कीजिए, क्योंकि हम बहुत अच्छी अच्छी जानकारी, क्लियर कट जानकारी लेके आपके लिए हमेशा आते रहते हैं और बहुत बेहतरीन जो फ़ायदे होंगे आपको ऐसी चीज़ें ही लाते हैं जिससे आपको बेनिफिट हो। डिटेक्टरों के बारे में पूरा फ्रीक्वेंसी से लेके ऑपरेटिंग सिस्टम से लेके कौन सी कौन सी कंपनी कहाँ पे है, कैसे क्या होता है, कौन सी मशीन लेनी चाहिए, कौन सी आपको नहीं लेना चाहिए, किसमें अपग्रेड कैसे होना है, इसके बारे में पूरी जानकारी लेके आते हैं। तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें ताकि हमारा भी हौसला बढ़े और हम आपके लिए अच्छे अच्छे वीडियो लेके आए। तो अभी बात ऐसी है देखिए कि इंडिया में नगेट तो मिलते हैं, नॉर्मली नगेट तो मिलते हैं, लेकिन वो डस्ट के स्वरूप में होते हैं। डस्ट मतलब एकदम बारीक, जैसे कि छोटी सी एकदम पतली पपड़ी रहती ना, उससे भी बारीक, मतलब पॉइंट वन ग्राम, एक ग्राम का दसवां हिस्सा इस टाइप से मिलता है, उसका भी थोड़े से कम छोटे। तो अभी 2000 सालों से अपने यहाँ पे माइनिंग हो रही है, अभी इतना सोना इंडिया में पहले से था, तो माइनिंग ऊपर की लेयर में सब कुछ माइनिंग अब लगभग लगभग खलास हो गया, अभी डस्ट स्वरूप में बचा है। तो डस्ट स्वरूप में अगर आपको पाना है तो उसके लिए डिटेक्टर काम करेगा, लेकिन प्रॉब्लम यह है कि अपने यहाँ पे इंडियन जो मट्टी है, जो सॉइल है, कंडीशन है, उसमें उसके गोल्ड के अलावा बॉक्साइट है, मैंगनीज़ है, लेड है, आयरन है और बाकी बहुत से अयस्क है, बाकी बहुत से जहाँ सारे मिनरल्स उसमें मिलते रहते हैं, मतलब उसमें बाकी मेटल्स रहते हैं। तो इसके लिए अगर आप कोई भी मशीन लो तो ये यहाँ पे डस्ट के लिए काम नहीं करेगा दोस्तों। तो क्या है, आप लोगों को अभी डेमो देने की आदत मुझे लग गई है, तो अभी ये डेमो के लिए थोड़ा ध्यान से स्क्रीन पर देखिए, जो दिख रहा है स्क्रीन उसके ऊपर ना ज़मीन से किस तरह से सोना और ज़मीन के अंदर से कैसे कैसे क्या आता है। तो ऐसे कहा जाता है ज़मीन से नीचे तीन हज़ार किलोमीटर, पृथ्वी के नीचे तीन हज़ार किलोमीटर नीचे पूरा सोने का ही भंडार है। तो उसमें वही कहीं कहीं नसों से फटके वॉल्केनो के साथ में बाहर सतह पर आता है, जो लाखों करोड़ों साल पहले ये बात ये सब हो चुका है। अभी कहीं कहीं वॉल्केनो है वहाँ पे उसके बारे में तो हम नहीं बोल सकते, लेकिन इस तरह से जो ऊपर आके नदियों में, पानी में, बारिश में बह बह के डस्ट के स्वरूप में जो है, और उसके अलावा अपने इंडिया में 2000 सालों से पिछले 2000 सालों से गोल्ड माइनिंग का इतिहास है कि गोल्ड माइनिंग हो रहा है। और वैसे भी दस दस ही हज़ार साल का हिस्ट्री है अपने हिंदुस्तान को। तो देखिए देखो दोस्तों, वो जो स्क्रीन पे दिख रहा है, वो लेफ़्ट साइड में डेप्थ का मीटर्स, डेप्थ मीटर्स दिखाया है, तो उसमें 100 मीटर, 300 मीटर, 500 मीटर और 700 मीटर दिया है। तो 300 मीटर में देखिए गोल्ड एंड सिल्वर का जोन दिखाया है, तो वो उसका हेवीनेस होने के कारण वो वहीं पे ज़्यादा सब है। उसके अलावा जो नॉर्मल छोटा मोटा जो कण है वही ऊपर आता है। तो इसके लिए अभी देखो सिर्फ सिर्फ गोल्ड ही नहीं आएगा ना, बाकी भी तो मेटल्स है, तो सब मिक्स होके आएगा कि तो उसके लिए काम कैसे होना चाहिए। तो जिस तरह से सामने आपको स्क्रीन पे दिख रहा है ये बॉक्साइट है, लेकिन बॉक्साइट में बीच में गोल्ड के भी कण दिख रहे हैं, तो बॉक्साइट भी और बीच में मतलब उसमें कॉपर भी मिक्स है और बाकी भी कुछ चीज़ें दिख रही है। तो इसमें आप कैसे पहचानोगे कि इसमें गोल्ड है या नहीं है? डिटेक्टर तो आपका आवाज़ करेगा, हाईली नगेट वाला डिटेक्टर आप खरीदोगे, बहुत पैसा डालोगे और वो खरीदोगे, तो इसमें दोस्तों आपका अनुभव के लिए आपकी लगभग छः आठ महीना साल भर जाएगा किसी किसी लोगों का, नहीं तो कुछ लोग तो बंद ही कर देंगे ये बात। तो मैं यही कहना चाहता हूँ कि आप सिर्फ स्पेशली नगेट का डिटेक्टर मत खरीदो। अब थोड़ा और गहराई से और एक डेमो देखिए। पूरी दुनिया में गोल्ड, नेचुरल गोल्ड की जो माइंस है, जो खदानें हैं, वो सबसे ज़्यादा कहाँ पे गोल्ड मिलता है उसके लिए थोड़ा देखिए सामने जो नक्शा दिख रहा है, ये ऑस्ट्रेलिया की माइनर्स ने, माइनर्स जो है वहाँ के एसोसिएशन, उन्होंने ये आ, ये किया हुआ है। आ, मतलब क्या कहाँ कौन से देश में कितना गोल्ड मिलता है उसके बारे में उनका एक सर्वे है। तो देखिए साउथ अफ्रीका सबसे हाईएस्ट, वर्ल्ड में हाईएस्ट जो सोना ढूँढने वाला देश है, उसका पच्चीस टका है। उसके बाद में आ रहा है ऑस्ट्रेलिया ग्यारह टका। इतना बड़ा ऑस्ट्रेलिया है, अपने इंडिया से लगभग चार पाँच गुना बड़ा है, ज़्यादा ही है। तो वो ग्यारह परसेंट गोल्ड पूरे दुनिया का जितना बनता है उसमें ग्यारह परसेंट उसका हिस्सा है। सी I S जो लिखा है, यूरोप कंट्रीज़ जो सोवियत जो आते सोवियत देश जिसको बोला जाता था, वो ग्यारह टका है। उसके अलावा यूएसए अमेरिका में चौदह परसेंट है। ब्राज़ील देखिए थ्री परसेंट है, चाइना छः परसेंट है और अदर चौबीस में इंडिया आता है। अदर चौबीस जो परसेंट है उसमें इंडिया आता है। कितने देश है? एक सौ चालीस से ऊपर देश है, उसमें अपना तो कहाँ पे अपना क्रमांक होगा? तो सिर्फ नगेट के लिए जाके हमारा कुछ होने वाला है नहीं, उसके लिए बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस, उसके लिए बहुत नॉलेजेबल आदमी पर्सन और बहुत ज़्यादा मतलब दिमाग लगाने वाला बंदे का वो काम है।
तो सिर्फ तो मैं ये यही कहना चाहता हूँ कि सिर्फ गोल्ड नगेट का डिटेक्टर, नेचुरल गोल्ड के जो कण ढूँढने वाला डिटेक्टर लेने से अच्छा है कि आप ऐसा डिटेक्टर लो कि जिसमें आपके सब काम हो जाए। मतलब जिसमें आप कॉइन भी ढूंढ सको, आप treasure भी ढूंढ सको और आप ये भी ढूंढ सको, मतलब नेचुरल सोने के कण जो है वो भी ढूंढ सको। तो उसके लिए क्या करना है, तो उसके लिए पहले हमको फ्रीक्वेंसी समझना होगा। ध्यान ध्यान दीजिए दोस्तों, थोड़ा अच्छे से सुनिए। फ्रीक्वेंसी जो मैंने हर वीडियो में फ्रीक्वेंसी का नाम बार बार लेता हूँ, जैसे कि गोल्ड फ्रीक्वेंसी, गोल्ड नगेट के लिए जो फ्रीक्वेंसी मशीन ऑपरेट करती है वो 20 किलो हर्ट्ज़ के ऊपर होनी चाहिए, 17 किलो हर्ट्ज़ के ऊपर होनी चाहिए। और 20 किलो हर्ट्ज़, 40 किलो हर्ट्ज़ के ऊपर बहुत ज़्यादा टाइनी नगेट जो आते हैं, एकदम छोटे छोटे कण, वो ढूँढने के लिए ये जो सामने दिख रहा है नोक्टा का AU gold finder specially for gold nugget, ये चौवन किलो हर्ट्ज़ पे चलता है। तो ये ऑप्शन कब चलेगा, जब आप प्रोफेशनली नगेट हंटिंग गोल्ड के कण ही ढूँढने आपको, तो ये मशीन है। एक एक लाख रुपए के ऊपर की मशीनें खरीदने से अच्छा है ये एटी थाउजेंड तक ये मिलेगा आपको। और उसके अलावा एक दूसरा मशीन आता है नोक्टा का गोल्ड क्रूज़र। देखिए दोस्तों, स्क्रीन पे दिख रहा है नोक्टा का गोल्ड क्रूज़र। इसमें बेहतरीन क्वालिटी है। इसमें आप जिस जिस चीज़ को चाहे बंद कर सकते हो, जिस चीज़ को चाहे ओपन कर सकते हो। गोल्ड अगर रखना है, सिर्फ गोल्ड रख के बाकी सारा के सारा मेटल आप उसको बंद कर सकते हो। ये चलता है sixty one kilo hertz operating इसका फ्रीक्वेंसी है। और ये बेहतरीन, मतलब ये पंद्रह फीट तक पानी में भी आप चला सकते हो, बरसात में चला सकते हो। ये वाटर प्रूफ है, ये टेम्पर प्रूफ है, ये डस्ट प्रूफ है। तो ये ज़बरदस्त नोक्टा का ये मशीन है दोस्तों। और इसमें कॉइलें भी बहुत बढ़िया आती है और जिससे आपका काम बहुत बेहतरीन तरीके से होगा। और इसका भी कीमत लगभग उसी के आसपास है, एटी थाउजेंड के आसपास है। तो दोस्तों ये अगर ऑप्शन आपके पास है तो आप ज़्यादा महंगी मशीनें मत खरीदो। अब जो सामने स्क्रीन पे दिख रहा है वही मेरे मन की बात है, वही मैं आपको बात बताना चाहता हूँ। इसके लिए मैंने इतना बड़ा वीडियो बनाया। ये है नोक्टा मैक्रो अनफिबियो मल्टी। ये तीन फ्रीक्वेंसी पे एक मशीन चलती, जैसे कि बाकी एक डिटेक्टर एक फ्रीक्वेंसी पे चलता है, लेकिन इस डिटेक्टर में तीन फ्रीक्वेंसी चलती है एक डिटेक्टर में। ये multi frequency detector है। ये पाँच किलो हर्ट्ज़, ये चौदह किलो हर्ट्ज़ और बीस किलो हर्ट्ज़ पे चलता है। पूरा वाटर प्रूफ और बहुत बेहतरीन डीप treasure के लिए भी है, कॉइन के लिए भी है और नगेट के लिए भी है। मतलब ये आपको सोने के कण भी ढूंढ के देगा, खजाना बड़ा ढूंढ के देगा और कॉइन भी ढूंढ के देगा। तो सारा तामझाम एक चीज़ में बना के रखा है, तो क्यों आप स्पेशली वो डिटेक्टर लेना चाहते हो? यही मेरे बोलने का मतलब था। इसमें दो कॉइलें आती है, एक साढ़े सात बाय चार इंच और एक आती है ग्यारह इंच कॉइल। और इसमें दूसरा ऐसा है कि आप अपग्रेड होके इसमें आप पंद्रह इंच का भी कॉइल डाल सकते हो ताकि आप बड़ा भी treasure ढूंढ सको। तो एक मशीन आपको दस साल तक चलती रहेगी, आपका एक्सपीरियंस बढ़ते रहेगा। आप हल्की सी आवाज़ पे भी समझ जाओगे कि नीचे कौन सा मेटल है, ये गोल्ड है, सिल्वर है, कॉपर है, क्या है, समझ जाओगे।
अब ये जो सामने आ रहा है, ये है नोक्टा मैक्रो अनफिबियो जो हमने देखा, उसका ये बड़ा भाई है। ये है नोक्टा इम्पैक्ट, दुनिया की बेहतरीन मशीन। ये भी सेम चलती है पाँच किलो हार्ट, चौदह किलो हार्ट्स और बीस किलो हार्ट। जब इसका सक्सेस बहुत बढ़ गया तो कंपनी ने नोक्टा मैक्रो अनफिबियो निकाला। वो पूरा फुल्ली वाटरप्रूफ है। ये फुल्ली वाटरप्रूफ नहीं है, इसका कॉइल वाटरप्रूफ है, लेकिन ये परफॉर्मेंस में इसका तोड़ कोई भी नहीं कर सकता है। वेल एफ मशीन में ये राजा मशीन है। हाँ, इसमें लेकिन आप नगेट भी ढूंढ सकते हो, इसमें आप ट्रेजर भी ढूंढ सकते हो, इसमें आप कॉइन भी ढूंढ सकते हो। ये गोल्ड के ऊपर अलग आवाज़ देगी, अलग ये देगी। और इसका जो डिज़ाइन है वो इतना बेहतरीन है कि आपको कभी थकावट महसूस नहीं होगी। इसमें भी दो कॉइलें आती है, साढ़े सात बाय चार इंची और ग्यारह इंची। उसके अलावा आप पंद्रह इंच कॉइल खरीद सकते हैं। और उसके अलावा अगर आपको बड़ा ट्रेजर चाहिए तो इस कंपनी ने इसके सक्सेस के ऊपर और एक बड़ा कॉइल बना दिया है, जो है साढ़े सत्रह बाय पंद्रह इंच का कॉइल। मतलब वो सीधा दस फीट नीचे ज़मीन के नीचे जो ट्रेजर है उसको देखेगा। ये मैंने आखिर में क्यों रखा, ताकि आप आज पूरा वीडियो देखो तो आपको बात समझ में आएगी और आप लेने के बाद पछताओगे नहीं या फिर आपका डिसीजन गलत होगा नहीं। इसके लिए मैंने इसको इन दोनों मशीनों को आखिर में रखा। तो दोस्तों ये मेरा कहना था, इसमें आपको जाना है जो 20 किलो हार्ट्स 17 किलो हार्ट्स के ऊपर जो नगेट्स भी पकड़ेगी और उसके नीचे कॉइन भी पकड़ेगी और ट्रेजर भी पकड़ेगी। मैं बार बार उसको रिपीट कर रहा हूँ दोस्तों, ताकि आपका कोई भी डिसीजन फेल ना जाए। एक एक लाख रुपए की मशीन आती है, एक डिसीजन फेल होने से बहुत सारा नुकसान होता है दोस्तों। और मैं चाहता हूँ कि कोई भी किस्म का आपका नुकसान ना हो। तो दोस्तों अगर नगेट के लिए जाना है तो सिर्फ नगेट हंटिंग का नहीं लेना है, आपको multi frequency मशीन लेना है जिसमें आपके सारे काम हो। याद रखिए दोस्तों। बाय दोस्तों।